आज का गेमिंग नीज के एपिसोड में आपको GTA 6, GTA Trialogy, BGMI and Free Fire Max, Mumbai Egalies, Minecraft और ऐसी बहुत से गेम्स की नीज जानने को मिलेगी Rockstar Games ने अनाउंस किया है कि उसने GTA Trialogy की फिजिकल डिलीज डिले कर दिया है मतलब जो गेम है वो डिटिटली तो रिलीज हो चुका है सभी स्चोर्स पर पर उसकी फिजिकल डिस्क फोर Xbox, PlayStation और Nintendo डिले हो गई है Xbox और PlayStation के लिए अब 17th December को आएंगी जिसका मतलब भी 10 डे का डिले है और Nintendo के लिए 2022 में आएंगी तो उनके लिए कुछ जाधा ही डिले कर दिया है इसका exact reason नहीं पता है लेकिन शायद वो पहले गेम को fix कर देना चाहते होंगे और इसलिए डिले किया होगा अब बात करते हैं Google Play Awards winners की तो Google Play Store ने India and World के Best Games के विनर्स के लिस्ट निकाल दिया है सबसे पहले तो इंडिया में BGMI को Best Game Out of the Year and Best Competitive Game के अवोट दिया गया है जो की काफी बड़ी न्यूस है फिर में User's Choice Award भी था जिसमें लोग अपने फेवरेट गेम के लिए वोट कर सकते थे और Free Fire Max को दिया गया है User's Choice Award क्योंकि उससे बहुत डाउनलोड किया गया और लोगों ने सबसे जादा उसके लिए वोट किया तेन ओवराल वर्ड की बात करूं तो Pokemon Unite को Best Game of the Year के अबॉट दिया गया है और Marvel Future Revolution Best Competitive में आया है Honorable Mentions की बात की जाए तो Crash Bandicoot on the Run और My Friend Pedro Indie Games की लिस्ट में है फिर एक बहुत बड़ा अपटेट आ गया है GTA Trilogy दा Definitive Edition के लिए जिसमें Sawyer Bugs and Glitches को Fix किया गया है जैसे की वो जो खतरनाक Rain थी उसे भी Fix कर दिया है बहुत जगा Spelling Mistakes थी गेम में वो सही कर दिया है San Andreas में Textures की Problem सही हो गई है और अब इंडोर्स में भी बारिश नहीं होती पहले अगर आप किसी उची जगा पे होते थे तो पूरा मैप दिखता था एक बार में जो कि बहुत फेक लगता था तो अब dense fog डाल दिया गेम में ताकि वो थोड़ा सा बड़ा लगे और रिलिस्टिक भी लगे फिर GTA का जो Cinematic Camera Angle है वो भी आ गया है पूरी तरह फिक्स भी हो जाएगा बस अगर पहली बार में अच्छे से गेम रिलीस कर देते तो इनका क्या जाता और मोबाइल गेमर्स के लिए बड़ी न्यूज आ रहे है फ्रॉम सोनी क्योंकि वो एक मोबाइल कंट्रोलर बना रहे है प्लेस्टेशन का इसका एक पेटन्ट फाइल किया गया है जिसमें हम देख सकते हैं कि PS4 के डूल शॉक कंट्रोलर का यूज हुआ है और बीच में मोबाइल रखने की जगा भी है तो मुझे लगता है कि वो क्लाउड गेमिंग की हेल्प लेंगे और ये न्यूज किसी को सर्प्राइज भी नहीं करनी चाहिए विकॉज मैंने आपको पहले बताया होगा कि PlayStation ले मोबाइल गेमिंग में एंटर करना चाहता है और अपने AAA गेम्स को उस पर भी लाना चाहता है आपको क्या ओपिनियन इसको लेकर मुझे बताना कमेंट्स में फिर बात करते हैं मुंबई गलीज की तो वायो डिजिटल ने कुछ ताइम पहले वीडियो शेयर की थी जिसमें मुंबई गलीज की सिटी को थोड़ा सा दिखाया गया था बेसिकली वहाँ की कुछ स्ट्रीट्स में हम गूम रहे हैं और यह बहुती ज़ादा रियल लग रहा है बहुती ओथेंटिक फील आ रही है इससे यह वीडियो में जो लोकेशन दिखाई गई है वो एक गेम के लेवल की है जो किसी मिशन में शायद यूज होगी और गेमियान स्ट्डियो बेसिकली वायो डिजिटल के साथ कुलाबरेशन में काम कर रहे हैं इस गेम पर कर सकते हो सीजन वन के स्टार्ट होने से पहले जो कि एकस्पेक्टेड है कि बहुत जल्द स्टार्ट हो जाएगा आपने इसे खिलना स्टार्ट किया या नही मुझे बता ना कमेंट्स में बात करते है माइनक्राफ्ट की तो उसका 1.18 अप्डेट केज और क्लिफस पार 2 डिलीस हो गया है इसमें बहुत सारे चेंजिस हो हैं like mountains बहुत सारे आ गए है लश केज और रिप्स्टोन केज बायों आ गए है नई music disc आई है mobs और और distribution में चेंजिस और बहुत कुछ है मैंने इस पर ए कि उनका stress बढ़ता है या फिर नहीं तो results में निकलके आया की COD Warzone and Apex Legends गेम्स खिलने के बाद उनकी heart rate बढ़ गई पर CSGO and PUBG के बाद उनकी heart rate कम हुई थी और जो चीज सब में common थी वो ये है कि सबी games खिलने के बाद gamers का stress level कम हुआ था ना की बढ़ा था तो इसलिए जो co-founder Jamie King के साथ एक interview लिया गया जिसमें उन्होंने GTA 6 की बात करी तो Jamie King Rockstar Games के co-founder है जिन्होंने Sam Hauser, Dan Hauser, Gary Foreman and Terry Donovan के साथ मिलके ये company start करी थी और उन्होंने studio छोलने से पहले GTA 3, YCD, San Andreas, GTA 4 और Red Dead Redemption Games से काम किया हुआ है तो उनसे जब पूछा गया GTA के future के बारे में तो उन्हों तो इसलिए GTA 6 जल्दी नहीं आने वाली एंड हा GTA 6 बाकी GTA से बहुत डिफरेंट होने वाली है क्योंकि Leslie Benzies and Dan Hauser छोड़के जा चुके हैं ऐसा हो सकता है कि वो तिनी funny ना रहे जितनी पहली games होती थी उसकिलाव उन्होंने ये भी clear कर दिया कि Take-Two Interactive को को कोसना छोड़ दो वो रॉक्षार गेम्स को कुछ भी नहीं कह सकते हैं उन्होंने रॉक्षार गेम्स को पूरी freedom दे रखी है कि जैसे काम करना है करो पस blockbuster hate games बनाते रहो तो इस interview से काफी चीज़े clear हो जाती हैं रॉक्षार एं GTA 6 भी current state के बारे में and हम जो लोग Take-Two Interactive को को कोसते रहते हैं व क्योंकि सारे android games easily चला सकता है और PC and console games को stream कर सकता है अभी ये सब के लिए available नहीं है पर बहुत जल्द launch हो जाएगा इसको बनाने का मकसद mobile gaming market को उठाना ही था क्योंकि mobile की limited specifications की वज़े से developers बड़े games नहीं बना पाते पर ऐसे devices specially gaming के लिए बने होते हैं तो ये जादा better gaming करा स switch and steam deck जो कि सारे PC games चला देता है आप ऐसे किसी handle device को try करना चाहोगे या नहीं मुझे बताना comments में अब क्योंकि cyberpunk 2077 game almost बुरी दरा fix हो गया है तो cd project rate उसके expansion पे काम करने लग रहा है उसने latest earnings call में बताया कि उनके maximum developers अब game की expansion back पे काम कर रहे हैं जो शायद next year तक release हो बैसे अब जब game fix होगे है तो क्या आप cyberpunk खिलते हो या नहीं मुझे बताना comments में ऐसी डिपोर्ट्स निकल के आ रहे हैं कि sony शायद अपनी खुद की game pass type service चार्ट करने वाल है उसका code name sparetecas है और यह spring 2022 में आएगी इससे क्या होगा कि PS now service का end हो जाएगा और यह जो नई service ह 3 tiers में अवलेबल होगी पहले tier PS Plus ऐसा होगा second tier में आप PS4 और PS5 के कुछ games खेल पाओगे and third tier में demos, game streaming और सारे playstation उनके games अवलेबल होगे वैसे कोई surprise नहीं है यह कि Xbox Game Pass बहुत successful है इस time उसके 20 million subscribers हो गए है जो हर मेने उसके लिए पैसे देते हैं हाँ आप game को fully own नहीं कर सकते तो थोड़ा अच्छा नहीं लगका पर 4000 की 10 games खरीदने से तो अच्छा है कि आप 500 रोपर देतो हर महीने और वैसे ही 100 से भी जादा games खेलो तो बस गई जहीं था आज के gaming news के एपिसोड में I hope कि ए वीडियो आपको बसंद आई होगी वीडियो अच्छी लगी है नहीं झाल